madhya pradesh में नगरीय निकाय चुनाव के साइड इफेक्ट रोज देखने को मिल रहे हैं। खासकर बात करें बीजेपी की तो प्रदेश संगठन लगातार बागियों पर कार्रवाई कर रहा है। बीजेपी ने ग्वालियर के 24 बागियों पर कार्रवाई करते हुए छह साल के लिए बाहर का रास्ता दिखा दिया। पार्टी में इस तरह की कार्रवाई आम बात है, लेकिन एक बागी कार्यकर्ता ने पार्टी के जिला अध्यक्ष से पैसे वापस मांग लिए, जो उसने बायोडेटा के साथ जमा करे थे। कार्यकर्ता अमित सूरी ने Facebook पोस्ट पर यह बात लिखी। अमित सूरी के मुताबिक पार्टी से टिकट मांगते वक्त उन्होंने दस हजार रुपये अपने बायोडेटा के साथ ऑनलाइन जमा करे थे। अब टिकट भी नहीं मिला और पार्टी ने भी उन्हें छह साल के लिए निकाल दिया, इसलिए उनकी रकम वापस दी जाए। हालांकि बीजेपी जिला संगठन के मुताबिक ये समर्पण निधि है जो कार्यकर्ता अपनी मर्जी से देता है। वहीं Facebook की इस पोस्ट को लेकर राजनीतिक माहौल भी गर्म है।